Bihar SSC वालों, चल रहा है Bihar ssc में प्रीवियस ईयर में पूछे गए इंटर लेवल के प्रश्नों का क्विज, जहां आज हम 29/1/2017 का पेपर देखने वाले हैं। और इसका पार्ट वन प्रीवियस क्लास में आपने देखा होगा, जहां पे बहुत सारे प्रश्न होने के कारण जो है पार्ट वन और पार्ट टू में इसे बनाया जा रहा है। तो चलिए पार्ट टू का आज पहला प्रश्न देखते हैं और ये सभी पॉइंट प्रश्न जो है डिटेल एनालिसिस के साथ होंगे और आपके लिए सभी इंपॉर्टेंट होंगे। तो पहला प्रश्न है, यदि दोनों जनकों का रुधिर वर्ग ए बी हो तो उनके बच्चों के संभावित रुधिर वर्ग क्या होंगे? जनकों का मतलब क्या हो गया कि माँ के और पिताजी के, माँ और पिताजी के फादर के जो है आपका ब्लड ग्रुप, देखिए यहाँ पे माँ का, यहाँ पिताजी का है, और ये जो बच्चे का ब्लड ग्रुप है उसको आप येलो रंग से यहाँ पे इंडिकेट किया गया। अब यहाँ आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे बहुत सारा दिया हुआ है, टोटल सोलह दिया हुआ है। तो क्या आपको सभी याद रखने हैं? नहीं, जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है वो कौन कौन सा है? देखिए ओ का पूछा जाता है, अगर माँ का ओ है, पिताजी का ओ है तो क्या होगा, यहाँ देख लीजिए ओ हो जाएगा। और अगर माँ का ए बी है, पिताजी का भी ए बी है तो क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा ए बी और ए बी। तो यहाँ आप देख सकते हैं ऑप्शन में कौन सा है, ए बी और ए बी, ऑप्शन बी है आपका बिल्कुल सही जवाब। या तो ए होगा या तो बी होगा या तो ए बी हो जाएगा। तो ये दोनों ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये दोनों आप दोनों जरूर याद रखिएगा। और भी अगर आपको किसी भी ब्लड ग्रुप का जानना हो तो आप यहाँ पे इस टेबल के थ्रू वो जान सकते हैं। अब देखिए दूसरा प्रश्न, और ये केमिस्ट्री बेस्ड न्यूमेरिकल प्रश्न है। तो चलिए थोड़ा देखते हैं, समझते हैं क्या पूछा गया। देखिए नाइट्रोजन और ऑक्सीजन मिलने से यहाँ पे देखिए एनओ बन रहा है, नाइट्रोजन ऑक्साइड बन रहा है। तो इसके लिए कौन सा सही होगा? अब इसमें क्या बोला जा रहा है समझते हैं। देखिए ये जो मिल रहे हैं एक दूसरे से, यहाँ पे ये जो एरो है ये क्या दर्शा रहा है कि ये जो है रिवर्सेबल इक्वेशन है, रिवर्सेबल इक्वेशन है। सर ये क्या है? ये जो है उत्क्रमणीय अभिक्रिया है, उत्क्रमणीय अभिक्रिया है, यानी कि ये बदली जा सकती है, है ना। तो जब N2 से N2O2 मिलता है तो NO बनता है, और फिर आपका दूसरा अभिक्रिया दिख लिख लें तो दूसरा आपका ऐसे हो जाएगा two N O plus O two, तो क्या हो जाएगा टू एन ओ टू। और आपका जो पहला अभिक्रिया है वो भी यहाँ लिख देते हैं, वो क्या है आपका N two plus O two क्या बन गया टू एन ओ हो गया। अब इसे जो है हम कांस्टेंट मान लेते हैं, क्या मान लेते हैं कांस्टेंट, इसे हम मान लेते हैं के सी और इसे जो है हम मान लेते हैं के एफ, ठीक है, ये दोनों कांस्टेंट है। अब हम देख रहे हैं एक उत्क्रमणीय अभिक्रिया के लिए जो यहाँ पे आपका N two plus O two मिलके टू एन ओ बना है, और फिर यहाँ पे आपका two N O plus O two मिलता है तो फिर टू एन ओ टू बन जाता है, यानी घूम के हर बार एक ही चीज़ बन रहा है। एन ओ यहाँ पे उठ के जो आ गया ये फिर से टू एन ओ बना ले रहा है, यानी कि दोनों जो है बराबर हो जा रहे हैं। तो इससे क्या पता चलता है कि आपका के सी जो कांस्टेंट है और के एफ जो कांस्टेंट है ये दोनों ही बराबर हो जाएगा, दोनों दिशाओं में हो रहा है ये प्रतिक्रिया और ये उत्क्रमणीय प्रतिक्रिया, ठीक है। तो आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। अब देखिए पूछा जाता है कुछ कुछ एग्जाम्पल से कि उत्क्रमणीय अभिक्रिया और अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया के बीच क्या अंतर है और ये क्या होता है, तो इसे भी हम समझ लेते हैं।
और ये जो है आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है। तो देखिए उत्क्रमणीय अभिक्रिया वे अभिक्रियाएं जो दोनों दिशाओं में होती है, अर्थात जिसमें अभिकारक से उत्पाद तथा पुनः उत्पाद से अभिकारक का निर्माण होता है उसे क्या कहते हैं, उत्क्रमणीय। और जो केवल एक ही दिशा में होगा उसको क्या कहेंगे, अनुत्क्रमणीय, ठीक है, इरिवर्सिबल। अब इसका एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है, क्या N two plus three H two आपका बन गया टू एन एच टू, ठीक है। और इसमें देखिए दोनों तरफ सिंबल है, दिख नहीं रहा ऐसे। और यहाँ पे देखिए सी एच फोर है, मीथेन है, टू ओ टू मिलकर बन गया कार्बन डाइऑक्साइड और जल, तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल मिलके कभी भी फिर से मीथेन नहीं बनेगा। तो ये हो गया आपका अनुत्क्रमणीय अभिक्रिया। तो ये दोनों आपको समझना है। अगर इसके परिभाषा से भी क्वेश्चन पूछें, क्योंकि जो पूछा जाता है तो भी आप इसे आराम से जवाब दे पाइएगा। अब देखिए ये तीसरा पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये आपके एनसीईआरटी में केमिस्ट्री में इलेवन क्लास में पूछा गया है, ठीक है, और वहीं पे आपको ये दिखने मिल जाएगा। अब विभिन्न एग्जामों में इससे प्रश्न पूछे जाते हैं और अगर आप ध्यान से नहीं सुने तो आपको समझने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। और ये तीनों ही जो है आपके लिए इंपॉर्टेंट है, मैं तीनों एक्सप्लेन करूंगा, थोड़ा समय लगेगा, थोड़ा धैर्य रखिएगा, लेकिन अगर आप समझ गए तो एग्जाम में आराम से आप इसका आंसर कर पाइएगा। देखिए यहाँ पूछ रहा है आपका डेल्टा पी और delta x greater than equal to h by four pi क्या कहलाता है। सर डेल्टा पी क्या है, तो ये है पोजीशन, क्या है, पोजीशन है, ठीक है। अब पोजीशन मतलब क्या हो गया, स्थिति हो गई आपकी, ठीक है, ये स्थिति हो गया। सर डेल्टा एक्स क्या है, ये मोमेंटम है यानी कि वेग। एच क्या है सर, तो एच जो है आपका प्लैंक कांस्टेंट है, प्लैंक नियतांक इसे बोला जाता है, प्लैंक नियतांक। और देखिए यहाँ से भी डायरेक्ट प्रश्न पूछता है कि प्लैंक नियतांक का वैल्यू कितना है, तो ये भी आपको याद रखना है six point six three into ten to the power minus thirty four joule second, ये बिल्कुल आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। अब आ जाते हैं आपके प्रश्न पे। देखिए अब पार्टिकल का जो नेचर है वो दो तरह का नेचर इसमें बताया गया है इस सिद्धांत के तहत। ये कौन सा सिद्धांत है, तो पहले तो आपका जवाब हो जाएगा हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत। इसमें क्या बताया गया है कि एक जो पार्टिकल है, एक जो कण है, वो एक इलेक्ट्रॉन जो है वो कण के रूप में दर्शाया गया, दूसरा उसे जो है आपका वेव के रूप में दर्शाया गया, वेव, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों रूपों की बात की गई कि वो कण भी हो सकता है इलेक्ट्रॉन जो है, और या तो वो वेव के रूप में घूम रहा है, दोनों चीज़ बताया गया, ठीक है। उसने देखने की कोशिश की लेकिन देख के पता नहीं चल पाया। अगर वो कण के बारे में बताने लग रहा है तो वेग नहीं पता चल रहा है, और अगर वेग के बारे में बता रहा है तो कण की स्थिति पता करनी मुश्किल है, इसमें यही बताया गया है। इसका मतलब इसको आप सुन लें, हाइजेनबर्ग का सिद्धांत ये बताता है कि अगर किसी कण की स्थिति और वेग को एक साथ जानने की कोशिश करें तो ये असंभव हो जाता है, या आप या तो स्थिति जान पाइएगा या वेग जान पाइएगा, दोनों में से एक साथ, ठीक है। इसलिए अनसर्टेन बोला जाता है, अनिश्चित बोला जाता है इसको, कि दोनों में से एक ज्ञात करना है। तो ये आपका हो गया हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल, ठीक है। अब देखिए आपका यहाँ पे एक और ऑप्शन है पाउलीज सिद्धांत। पाउली का सिद्धांत क्या है ये भी देख लेते हैं। देखिए पाउलीज एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, इसमें क्या बताया गया है कि दो इलेक्ट्रॉन अगर एक ऑर्बिटल में है तो उनका स्पिन हमेशा अपोजिट होगा। यहाँ पे आप देखिए, देखिए यहाँ पे दे, देखिए दो इलेक्ट्रॉन है तो इसका ऊपर है, इसका नीचे है, इसका ऊपर है तो इसका नीचे है, इसका ऊपर है तो इसका नीचे है, ठीक है। और ये दोनों का ऊपर हो गया यहाँ, तो ये क्या हो गया, ये गलत हो गया। देखिए यहाँ पे ये ऊपर है, ये नीचे है, बिल्कुल सही, ये नीचे है तो ये भी नीचे कर दिया, ये भी गलत। सही कौन होगा, ये होगा। इसमें यही बताया गया है दो इलेक्ट्रॉन जो है उनका सेम सेट में, अगर क्वांटम सेट सेम सेट में है तो क्वांटम नंबर जो है सेम होगा, ठीक है। यहाँ पर इसको स्पिन को ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर ऊपर है तो उसे प्लस हाफ लिखते हैं। ये स्पिन क्वांटम नंबर है, चार क्वांटम नंबर में से एक है स्पिन क्वांटम नंबर। मैंने पिछले क्लास में ये पढ़ाया भी था, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख लें और अच्छे से क्लियर होगा। और अगर नीचे की तरफ है तो डाउन है, डाउन स्पिन तो माइनस हाफ लिखा जाएगा, ठीक है सर। तो यहाँ पे आप समझ गए होंगे कि एक ऊपर है तो एक नीचे होना चाहिए, अलग अलग होना चाहिए, यही पाउली साहब ने कहा था। अब यहाँ पे एक और है इंपॉर्टेंट जो है आपके लिए, अब वो क्या है, वो है अफबाउ प्रिंसिपल। अफबाउ प्रिंसिपल के बारे में समझते हैं, इससे भी प्रश्न पूछे जाते हैं। बड़ा सिंपल सा है। अफबाउ प्रिंसिपल आपको क्या बताता है, अफबाउ प्रिंसिपल ये जो है आपका, और इसमें क्या बताया गया है, इसमें बताया गया है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉन का जो है आपका कॉन्फ़िगरेशन कैसा होगा उसके बारे में बोला गया है, ठीक है। और इसमें क्या बोला गया है कि जो है लोअर ले, पहला चीज़ बोला गया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का, दूसरा बताया गया है कि कम ऊर्जा वाला, लोअर एनर्जी वाला, जो लो एनर्जी, लोअर एनर्जी का जो है ऑर्बिटल वो पहले भरेगा, ठीक है, लो एनर्जी वाला पहले भरेगा। ये दो चीज़ हैं, तो एनर्जी वाला पहले भरेगा। तो इससे पूछा जाता है कि इसमें क्या बताया गया है, तो ये बताया गया है कि लो एनर्जी वाला पहले आपका भरता है। चलिए देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर पहले आपका वन भरेगा, फिर टू एस भरेगा, फिर टू पी, फिर three S, three P, four S, three D. और यहाँ देखिए आपका एनर्जी जो है ऊर्जा का लेवल बढ़ रहा है, है ना। और इसी से हम लोग जो है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालते हैं। तो पहला ये हो गया, लो एनर्जी वाला पहला भरेगा, दूसरा है आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। कैसे, one S, two S, two P, three S, three P, four S, three D, four P, five P, ऐसे निकालते हैं। ये यहाँ से जाके फिर ऐसे होगा, फिर ये वाला नीचे से जाके ये ऐसे हो जाएगा, one S, two S, two P, ये वाला आपने पढ़ा भी होगा, है ना। तो ये इसी तरह से काम करता है, ठीक है। तो आप, आपका जो है अफवाह प्रिंसिपल के बारे में पहला है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, दूसरा है लो एनर्जी पहले भरेगा। पॉली एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल कहता है कि आपका जो है, जो है अपोजिट स्पिन में रहेंगे और ऑर्बिटल में हमेशा एक ही स्पिन में नहीं रहेंगे। क्या होगा, स्पिन अपोजिट होगा, स्पिन अपोजिट होना चाहिए दो इलेक्ट्रॉन का, ठीक है। और आपका जो है पॉलीज एक्सक्लूसिव प्रिंसिपल यानी हाइजेनबर्ग प्रिंसिपल बोलता है कि आपका स्थिति पता करेंगे तो उसका पोजी आपका वेव पता नहीं चलेगा कि उसका वेग कितना है, और अगर वेग पता करेंगे तो उसका पोजीशन नहीं पता चलेगा। तो ये दोनों हो गया। प्लैंक कांस्टेंट का वैल्यू भी आपको याद रखना है, सभी इंपॉर्टेंट है। अब देखिए चौथा, फिर से केमिस्ट्री, और ये उतना टफ नहीं है, मैं आपको समझाता हूँ, आपको आराम से समझ में आएगा, ठीक है। देखिए पहला यहाँ पे क्या जो बोला गया है कि सी सिक्स एच फोर्टीन, ये क्या है सर, ये जो है एक हाइड्रोकार्बन है, में उच्च श्रृंखला समावयी संभव है। क्या संभव है ये पूछ रहा है, चलो देखते हैं। देखिए पहला हमें याद रखना है मीथेन, आपने नाम सुना ही है, आपका हो गया मीथेन। एक सेकेंड, यहाँ देखिए ध्यान दीजिए, मीथेन, ईथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन।
मीथेन, एथेन, आपका फिर से प्रोपेन, ये हो गया। फिर से सेकंड में आपका आ गया ब्यूटेन, थर्ड में आ गया आपका पेंटेन, फोर में आ गया आपका हेक्सेन, ठीक है। और देखिए इनका खासियत क्या है कि समावयवों की संख्या जो है इनके अनुसार कितना है, समावयवों की संख्या इसमें। तो मीथेन का आप सभी जानते हैं क्या होता है सर, मीथेन का होता है सी एच फोर, फिर ईथेन का क्या हो जाएगा सी टू एच सिक्स हो जाएगा, एच दो बढ़ेगा और सी एक बढ़ेगा, फिर इसमें बढ़ेगा, फिर क्या हो जाएगा सी थ्री एच एट। तो इन तीनों का समावयव संख्या कितना है वन। ब्यूटेन में क्या होता है सर, ब्यूटेन में होता है एक और कार्बन बढ़ गया इससे सी फोर हो गया और एच टेन हो गया, तो ब्यूटेन में क्या हो गया दो हो गया। पेंटेन नाम से पता है पाँच होगा, तो सी फाइव एच ट्वेल्व में कितना हो जाएगा तीन हो जाएगा। फिर हेक्सेन मतलब छः, हेक्सा मतलब छः, तो सी सिक्स एच फोर्टीन, क्योंकि एच जो है आपका देखिए आठ से दस, दस से बारह, बारह से चौदह, दो बढ़ रहा है, जबकि कार्बन जो है आपका एक बढ़ रहा है, चार से पाँच, पाँच से छः, तीन से चार, है ना। इधर भी देखिए आपका एक से दो, दो से तीन, इधर भी बढ़े, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा चार हो जाएगा। और यही आपका प्रश्न पूछ रहा है सी सिक्स एच फोर्टीन में कितने श्रृंखला समावयी है, तो चार है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आपका मीथेन का पूछ ले, इथेन का पूछ ले, प्रोपेन का पूछ ले, ब्यूटेन का पूछ ले, पेंटेन या हेक्सेन किसी का भी पूछ ले, तो यहाँ से इस टेबल से आप इसका जवाब दे पाइएगा। और यहाँ पे देख लीजिए सी सिक्स एच फोर्टीन का जो है छः कार्बन है और चौदह आपके हाइड्रोजन है, हाइड्रोकार्बन का यहाँ पे बंद है। ठीक है दोस्तों, चलिए अब प्रश्न पांचवा प्रश्न, और उम्मीद करता हूं कि आपको जरूर समझ में आया होगा। समझ में नहीं आया तो कमेंट जरूर कीजिएगा, मैं इसे एक्सप्लेन फिर से आपको नेक्स्ट क्लास में कर दूंगा। और कैसा लग रहा है वीडियो जरूर बताएं, आपके कमेंट से ही हमें पता चलता है कि हम आप तक किस तरह के कंटेंट पहुंचा पा रहे हैं और क्या आपको समझाने में सफल हो पा रहे हैं कि नहीं। अब देखिए, भूख लगने पर कोई व्यक्ति सर्वप्रथम किसका उपयोग करता है पूछ रहा है। तो देखिए सबसे पहले भूख लगने पे हमारे शरीर को भूख लगता है तो सबसे पहले बॉडी में उपस्थित ग्लाइकोजन उपयोग किया जाता है। क्या किया जाता है? ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन है क्या सर? देखिए ग्लाइकोजन क्या है सर, तो ग्लाइकोजन जो है ना एक तरह का ग्लूकोज, ग्लूकोज का भाग है। और ये कहाँ होता है ग्लाइकोजन? तो ये आपका लीवर में होता है, यहाँ देख लीजिए, ठीक है, लीवर में, लीवर में मौजूद होता है। और ये देखिए लीवर से एक्सचेंज होता है, फिर यही जो है आपका ग्लूकोज के रूप में टूटता है, ठीक है, ग्लूकोज के रूप में ग्लाइकोजन ही टूटेगा, लीवर में जमा होता है, मांसपेशियों में जमा होता है। जब भूख लगता है तो हमारे शरीर को पोषक पदार्थ पहुंचाने का काम है। जानवरों में, कवक में, बैक्टीरिया में ये भंडारण के रूप में काम करता है लीवर में, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। यह एक प्रोटीन नहीं है, कौन सा प्रोटीन नहीं है पूछ रहा है आपसे। तो कौन सा नहीं है? देखिए रेशम जो है प्रोटीन से बना है, कोलेजन भी है, कोलेजन हम लोग लेते भी हैं, इलास्टिन भी प्रोटीन से बना है, लिम्फोसाइट एक प्रोटीन नहीं है, तो क्या है सर? देखिए लिम्फोसाइट जो है ये क्या है, ये white blood cell, white blood cells जो है आपकी कोशिका, सफ़ेद कोशिका, सफ़ेद रक्त कोशिका, श्वेत रक्त कोशिका का भाग है, श्वेत रक्त कोशिका का भाग है।
आप सभी को पता है हमारे शरीर में दो तरह की कोशिकाएं मुख्यतः पाई जाती है, आपका आरबीसी रेड ब्लड सेल और व्हाइट ब्लड सेल। आरबीसी के अंदर क्या पाया जाता है? हीमोग्लोबिन, और व्हाइट ब्लड सेल के अंदर लिम्फोसाइट। व्हाइट ब्लड सेल का क्या काम है? तो ये हमारे शरीर को सुरक्षा प्रदान करती है, हमारा जो है प्रतिरोधक क्षमता के लिए जिम्मेदार है, प्रतिरोधक क्षमता के लिए जिम्मेदार है आपका व्हाइट ब्लड सेल। और इसी के अंदर जो है आपका लिम्फोसाइट मिलता है, ठीक है, और ये जो है प्रतिरोधकता का काम करता है। लिम्फोसाइट देखिए, यही जो है आपका लिम्फोसाइट है। और व्हाइट ब्लड सेल का, आपका व्हाइट ब्लड सेल का आप मान के चलिए 20 से 40 परसेंट भाग क्या है? लिम्फोसाइट है। यही जो लिम्फोसाइट है 20 से 40 परसेंट भाग है आपका व्हाइट ब्लड सेल में 20 से 40 परसेंट लिम्फोसाइट पाया जाता है। और इसमें क्या पाया जाता है? इसमें आपका राइबोसोम पाया जाता है, राइबोसोम पाया जाता है, ठीक है। आपका इसमें देख सकते हैं आप माइटोकॉन्ड्रिया भी पाया जाता है, पावर गृह बोला जाता है इसको, कोशिका का ऊर्जा का शक्ति पावर गृह पूछेगा कोशिका कि पावर गृह क्या है, लिम्फोसाइट में क्या माइटोकॉन्ड्रिया पाया जाता है, बिल्कुल पाया। साइटोप्लाज्म यहाँ पे आप देख सकते हैं, साइटोप्लाज्म भी उपस्थित है। सही जवाब का हो गया लिम्फोसाइट, ऑप्शन डी एक प्रोटीन नहीं है बल्कि ये व्हाइट ब्लड सेल में उपस्थित होता है और हमारे शरीर से हानिकारक जीवाणु का भक्षण करता है और रोकथाम का कार्य करता है। जब बीच में जो कोरोना फैला था तो उसमें लिम्फोसाइट जिसके शरीर में अच्छी मात्रा में थी उसने उसने तो उसको कोरोना ने ज़्यादा परेशान नहीं कर पाया था, ठीक है। तो ये लसिका में पाई जाने वाली लिम्फोसाइट है, सफ़ेद रुधिर कणिकाओं में पाया जाता है। अब देखिए सातवां प्रश्न, यह आयन रुधिर प्लाज्मा में उपस्थित नहीं होते हैं, बायोलॉजी से प्रश्न है। तो कौन से आयन है जो आपके रुधिर प्लाज्मा में उपस्थित नहीं होते हैं? पहले चलाते हैं ब्लड पे, देखिए यहाँ पे ब्लड है। अब प्लाज्मा पूछा जाता है, प्लाज्मा रक्त में कितना परसेंट है, तो प्लाज्मा जो है पचपन प्रतिशत भाग है रक्त का, और प्लाज्मा का जो है आपका इक्यानवे परसेंट भाग क्या है? जल है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। प्लाज्मा का नब्बे परसेंट भाग जल है और सेवन परसेंट भाग क्या है? प्रोटीन, ठीक है, ये आपका हो गया। अब क्या पूछ रहा है कि आपका प्लाज्मा में क्या उपस्थित नहीं होता है, चलिए देख लेते हैं। देखिए आपका रक्त में आ गया तो प्लाज्मा तो आपका पचपन परसेंट हो गया, ये जो वाइट वाइट ये जो दिख रहा है आपको येलो कलर का, ये हो गया आपका प्लाज्मा, ठीक है। अब इसके अंदर क्या पाया जाता है? आपका प्लेटलेट्स पाया जाता है, ठीक है। और डेंगू बुखार होने से जो अभी काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है, प्लेटलेट्स की ही कमी हो जाती है। अब इसमें रेड ब्लड सेल जो है, जो है लाल रक्त कोशिका, लाल रक्त कोशिका पाई जाती है, और ये सभी पूछा जाता है इसलिए आपको बताया जा रहा है, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं था। ये करीब इकतालीस परसेंट पाया जाता है। उसके बाद देखिए आपका लिम्फोसाइट जो अभी आपने पढ़ा वो भी पाया जाता है, वाइट ब्लड सेल भी पाया जाता है, कितने परसेंट? चार परसेंट जो है आपका वाइट ब्लड सेल पाया जाता है रक्त के अंदर, पचपन परसेंट भाग जो है प्लाज्मा का होता है। और इसमें जो है आपका सोडियम पाया भी पाया जाता है, कैल्शियम भी पाया जाता है, और मैग्नीशियम तो होगा ही, ये इंपॉर्टेंट भाग है। तो सर क्या नहीं होगा सर? ये जो है कॉपर आपका सी यू प्लस जो है इसके अंदर नहीं होता।
सही जवाब हो गया आपका ऑप्शन डी। आठवां प्रश्न पूछ रहा है, इनकी पोषक पोषण विधि हेलोफाइटिक है। किसकी पोषण विधि हेलोफाइटिक है? पहले समझते हैं हेलोफाइटिक होता क्या है। देखिए, जहाँ पे जल जमा होता है, जिन जगहों पे जहाँ पे लंबे समय तक जल रहता है, जैसे क्या हो, सुंदरवन का डेल्टा, सुंदरवन डेल्टा, ठीक है। और यहाँ क्या है, लवनी पौधे पाए जाते हैं जो कि लवनी जल में, जो जिसमें नमक युक्त जल में जीवित रह सकते हैं, वैसे पौधे पाए जाते हैं। और इन्हें ही क्या कहा जाता है, इन्हें कहा जाता है हेलोफाइटा, ठीक है। ये पोषण की विधि है। किसकी पोषण की विधि है? युगलिना की पोषण की विधि है। ये जो युगलिना है इन्हीं जल में पाया जाता है, समझे। युगलिना को क्या कहते हैं? युगलिना को कहते हैं हरा प्रोटोजोआ। क्यों बोलते हैं सर हरा प्रोटोजोआ? किसकी? इसके अंदर जो है आपका पाया जाता है क्लोरोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट वही है जो कि आपको पेड़ पौधे में भी पाया जाता है, इसलिए इसको हरा प्रोटोजोआ कहते हैं। और इसका जो है आपका पोषण का विधि क्या है? हेलोफाइटिक है। युगलिना का पोषण विधि हेलोफाइटिक है। युगलिना के अंदर पूछा जाता है क्या न्यूक्लियस पाया जाता है, केंद्रक क्या पाया जाता है? केंद्रक पाया जाता है, आप देख सकते हैं न्यूक्लियस जो है इसके अंदर बिल्कुल पाया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं गोल्जी काय भी इसके अंदर पाया जाता है। इसके अंदर जो है आपका क्लोरोप्लास्ट पाया जाता है, इसलिए ये हरे रंग का होता है। ये सब पूछा गया है आपके एग्जाम में, ठीक है। तो ये हो गया आपका युगलिना और ये एक हेलोफाइटिक जीव है। तो ये हो गया आपका पहला चीज़ का याद रखिएगा कि पर्णहरित युग, पर्णहरित युक्त जो है हरा प्रोटोजोआ, ठीक है, पर्णहरित युक्त हरा प्रोटोजोआ इसे बोला जाता है। पूछा जाता है डायरेक्ट कि पर्णहरित युक्त हरा प्रोटोजोआ कौन है, तो युगलिना। दूसरा है ये एक कोशीय जीव है, एक कोशीय जीव है, कौन सा? युगलिना, एक कोशीय जीव है, ठीक है। ये दोनों आप याद रखेंगे। देखिए एक स्टेरॉयड स्रावित करता है, स्टेरॉयड कहाँ से निकलता है ये पूछा जा रहा है। तो यहाँ आप देख सकते हैं लीवर है, ठीक है, और लीवर के जब नीचे आते हैं तो यहाँ पे क्या निकलता है, अग्नाशय। अग्नाशय को क्या कहते हैं, पेनक्रियाज बोलते हैं, ठीक है। पेनक्रियाज में क्या पाया जाता है, पेनक्रियाज में तीन तरह के जो है आपके ये पाए जाते हैं, इंसुलिन पाए जाते हैं। और पेनक्रियाज का ही एक भाग है जिसके लैंगरहैंस की दीपिकाएं बो, बोली जाती हैं। और ये जो है आपका लैंगरहैंस की दीपिकाएं, लैंगरहैंस की दीपिकाएं आपके ही बिहार एसएससी में प्रीवियस ईयर में पूछा गया, लैंगरहैंस की दीपिका कहाँ पाई जाती है, तो ये आपका अग्नाशय के अंदर ही पाई जाती है, ठीक है, अग्नाशय में पाया जाता है, ठीक है। अच्छा, लैंगरहैंस की दीपिका में तीन तरह के सेल होते हैं, अल्फा, बीटा और गामा सेल। और इसमें से जो बीटा सेल है आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है सर? क्योंकि बीटा सेल में ही इंसुलिन पाई जाती है। ये वही इंसुलिन है जिसकी खोज बेटिंग एवं बेस्ट ने की थी, बेटिंग एवं बेस्ट ने इसकी खोज की थी। और ये किस लिए उपयोग किया जाता है? डायबिटीज़ के लिए। डायबिटीज़ का कारण है इंसुलिन का नहीं बनना, ठीक है। डायबिटीज़ जिसको शुगर बोलते हैं, बेटिंग एवं बेस्ट ने इसकी खोज की है और ये बीटा सेल से निकलता है। अच्छा, अब जो है आपका प्रश्न पूछ रहा है कि एस्ट्रॉयड कहाँ पाया जाता है, तो एस्ट्रॉयड कहाँ से निकलता है, तो ये एस्ट्रॉयड आपका अग्नाशय जो है पेनक्रियाज, ये एस्ट्रॉयड निकलता है। सर एस्ट्रॉयड का काम क्या है? एस्ट्रॉयड जो है शारीरिक वृद्धि हार्मोन है, शरीर का वर्धक हार्मोन, शरीर वर्धक हार्मोन है। इसकी कमी से शरीर में वृद्धि रुक जाती है। और अग्नाशय को क्या कहा जाता है? तो ये भी याद रखिएगा, अग्नाशय क्या है? ये एक मिश्रित ग्रंथि का उदाहरण है, मिश्रित ग्रंथि का उदाहरण, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप आ जाएं तो यहाँ पे क्या दिख रहा है? लीवर दिख रहा है और गॉल ब्लैडर दिख रहा है, ठीक है। पित्ताशय है, इससे पित्त निकलता है और ये पित्त आपका लीवर से बनता है, पित्ताशय में जमा होता है। पित्ताशय कहाँ जमा होता है? पित्त गॉल ब्लैडर यानी कि पित्ताशय में जमा होता है, बनता है लीवर में। और यही पित्त जो है आपका भोजन को क्षारीय बनाता है, कीटाणुओं को नष्ट करता है और उसे पचाने में मदद करता है, ठीक है दोस्तों। तो ये सभी चीज़ इंपॉर्टेंट है, आप याद रखेंगे। दसवां प्रश्न पूछ रहा है, एक श्वसन श्रृंखला का उपयोग कर पादप कोशिकाओं में ऊर्जा का उत्पादन कौन करता है? तो पादप कोशिकाओं में ऊर्जा का उत्पादन कौन करता है पूछा जा रहा है। चलिए देख लेते हैं। देखिए, कोशिका का पावर हाउस किसे कहते हैं पूछा जाता है। कोशिका का पावर हाउस, पावर हाउस, ठीक है, किसे कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं, ऑप्शन बी। यही जो है आपका माइटोकॉन्ड्रिया है। और माइटोकॉन्ड्रिया में क्या पाया जाता है? डीएनए पाया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं आप राइबोसोम भी पाया जाता है। क्या पाया जाता है? राइबोसोम, राइबोसोम पाया जाता है, डीएनए पाया जाता है, एटीपी पाया जाता है, ठीक है। यही एटीपी जो है आपका क्रेब्स चक्र अम्ल का, पायरुविक अम्ल का क्रेब्स चक्र बनाता है। आपने सुना भी होगा, क्या बनाता है? पायरुविक अम्ल का क्रेब्स चक्र में प्रवेश करता है और ये जो है पायरुविक अम्ल का जो ऑक्सीडेशन होता है तो एटीपी निकलता है। समझा देता हूँ आपको, पहले लिख दूँ पायरुविक अम्ल। पायरुविक अम्ल जो है क्रेब्स चक्र में प्रवेश करता है। क्रेब्स चक्र कहाँ होता है? ये हमारे माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है, ठीक है। और इसके फलस्वरूप क्या होता है? दो इंटू अट्ठारह ए टी पी जो है एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट इसे बोला जाता है। ये ऊर्जा और छत्तीस ए टी पी आपका, आपका हो गया ऊर्जा बनती है, इससे ऊर्जा निकलती है, ठीक है। तो ये एटीपी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इनर मेम्ब्रेन आउटर मेम्ब्रेन आप देख सकते हैं इसके बाहर है। सही जवाब क्या हो गया? माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है। और इसमें राइबोसोम पाया जाता है। सर राइबोसोम को क्या बोला जाता है? राइबोसोम को याद रखिएगा, इसको प्रोटीन की फैक्ट्री बोला जाता है, प्रोटीन की फैक्ट्री, ठीक है। अब माइटोकॉन्ड्रिया को क्या बोला जाता है? ऊर्जा का गृह, ऊर्जा का उत्पादन करता है, पावर हाउस, ऊर्जा गृह बोला जाता है, ठीक है। चलिए अब अगला प्रश्न देखते हैं। अच्छा, माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी, ये एक बार पूछा गया था। तो माइटोकॉन्ड्रिया की खोज कौन करते हैं? अल्टमान करते हैं, अल्टमान। कहाँ पूछा गया था? आपका जो Bihar ssc का एग्जाम हुआ था, जो आपका ग्रेजुएशन लेवल का, उसमें पूछा गया है, तो इसमें भी पूछा ही जा सकता है। विषाणुओं में क्या होता है पूछ रहा है, क्या केवल डीएनए होता है, आरएनए होता है, आरएनए डीएनए दोनों होता है, और या तो आरएनए या तो डीएनए होता है। चलिए देख लेते हैं। अब देखिए यहाँ आप देख पा रहे होंगे आरएनए वायरस और डीएनए वायरस, यानी कि दोनों तरह के वायरस होते हैं, आरएनए वाले भी डीएनए वाले भी। तो पहला तो यही हो गया कि आपका सही जवाब हो गया ऑप्शन डी, या तो आरएनए या डीएनए। अब इसमें पूछा जाता है कि आरएनए किसमें पाया जाता है, इस पर ध्यान दीजिए। देखिए एचआईवी जो है आपका, एचआईवी जो है ये आरएनए से संबंधित है, ठीक है। जीका वायरस है, इसमें भी आरएनए पाया जाता है। जेब वायरस है, इसमें भी आरएनए पाया जाता है। सर डीएनए किसमें पाया जाता है? तो ईबीवी में, एचबीवी में, एचपीवी में आपका पाया जाता है। सबसे ज़्यादा क्या पूछा जाता है? ये तीनों पूछे जाते हैं, आरएनए वायरस किसमें पाया जाता है? एचआईवी में, जेईवी में, जीका में आपका आरएनए वायरस पाया जाता है। जो इसमें जो वायरस है उसमें आरएनए पाया जाता है, ठीक है। तो आरएनए डीएनए आपका दोनों हो जाएगा। वायरस विषाणु के बारे में पूछ रहा है तो एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि विषाणुओं की खोज किसने की थी? इवान वास्की। इवान वास्की साहब जो है वायरस की खोज करते हैं। और वायरस क्या है सर? पहला पॉइंट ये, दूसरा जो है वायरस क्या है? तो सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी है, ठीक है। सजीव एवं निर्जीव के बीच की कड़ी कौन सी है? निर्जीव के बीच की कड़ी कौन सी है? वायरस, ठीक है। ये निर्जीव भी है, सजीव भी है, क्योंकि निर्जीव इसलिए बोला जाता है इसे क्योंकि इसे बहुत दिन तक जो है आपका जो है क्रिस्टलीकृत करके जमा के रखा जा सकता है, उसके बाद ये फिर से जिंदा हो जाता है। तो कोई भी सजीव को इतने दिनों तक नहीं रखा जा सकता है, लेकिन वायरस को रखा जाता है, ठीक है। इसलिए इसे बोला जाता है सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी। बारहवां प्रश्न, एक प्यायस में परिरक्षित कणों का आकार इस पायस में, इस परास में होता है। देखिए पायस में कणों का आकार क्या होता है, पायस किसे कहते हैं पहले ये समझते हैं। देखिए पानी में तेल मिला दीजिए आप, या फिर आप तेल में पानी मिला दीजिए, तो ये जो है घुलेगा नहीं, अघुलत तरल बनेगा, और इसको क्या बोला जाता है? पायस बोला जाता है। इसको क्या बोला जाता है? इमल्सन। पायस को ही इमल्सन बोला जाता है। इसका एग्जाम्पल क्या है सर? दूध है। दूध में क्या होता है? जल होता है, जल के ऊपर जल होता है दूध में, प्लस उसमें क्या होता है? तेल होता है या घी होता है, घी, ठीक है, जल प्लस घी दूध में होता है ना, तो ये इमल्सन का एग्जाम्पल हो गया। तो इसी में पूछ रहा कणों का आकार कितना होता है, तो इसमें जो है कणों का आकार देख लीजिए आपका सी एक हज़ार एमस्ट्रॉन्ग से लेकर आपका दस हज़ार एमस्ट्रॉन्ग तक इसमें कणों का आकार होता है। मतलब अगर आपसे पूछा जाए कि पायस क्या है तो ये याद रखना है आपको कि द्रव में द्रव का परिक्षेपण, क्या याद रखना है? द्रव में द्रव का परिक्षेपण पायस कहलाता है, ठीक है। और पायस कोलाइडी बोल दीजिए, जैसे दूध में वसा हो गया, तेल हो गया, तो ये उसी का एग्जाम्पल है द्रव में द्रव का परिक्षेपण, ठीक है, ये आप जरूर याद रखेंगे। अच्छा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एमस्ट्रॉन्ग है, तो एमस्ट्रॉन्ग का वैल्यू कितना है ये भी आपको याद रखना है, ten to power minus ten metre is equal to one angstrom, कितना ज़्यादा छोटा है, ठीक है, ten to power minus ten metre is equal to one angstrom, इसको भी आप याद रखिएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये सारे थे प्रश्न केमिस्ट्री के, सभी इंपॉर्टेंट प्रश्न हैं, आप इसे जरूर रिवाइज करें और जरूर देख लें। इसका PDF कहाँ मिल जाएगा? PDF आपको हमारे Telegram ग्रुप में मिल जाएगा, जिसका जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में दे दिया, वहाँ जाके जरूर जुड़े। तो आज ये प्रश्न जो थे बचे हुए उसको मैंने पूरा करवा लिया। कल जो है फिर से आपके नेक्स्ट क्लास होगा, और इसके बाद जो है आपका साइंस का बत्तीस सौ, साइंस Bihar ssc का बत्तीस सौ जो है वो भी पूरा कराना है। तो आप ज़रूर जुड़े हमारे साथ और पूरा का पूरा साइंस को करवाने की जिम्मेदारी जिम्मेदारी हमारी है, और आपको इतना अच्छे से तैयार कर दिया जाएगा कि आपका एग्जाम में चाहे कहीं से भी प्रश्न पूछा जाए तो आप बिल्कुल जवाब देने में सक्षम हो पाइएगा। और एक चीज़ याद रखिए कि कोई भी प्रश्न आपको हार्ड लग रहा है तो छोड़ना नहीं है, क्योंकि आसान प्रश्न सभी करेंगे और हार्ड प्रश्न जो करेगा सिलेक्शन उसी का होगा, और आप पढ़ने के लिए नहीं पढ़ रहे हैं, आप सिलेक्शन लेने के लिए पढ़ रहे हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़रूर शेयर करें, आपको मन है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और हमें कमेंट करके बताएं कि कैसा लगा। चलिए ठीक है, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड नाइट।